नमस्कार व्यूअर्स, पलकों की छांव सीजन टू में देखने को मिले काफ़ी ट्विस्ट एंड टर्न्स, जहां पर देखने को मिला कि अब भोला से लड़ रहा होता अंशुमन, जहां पर भोला बोल देता अगर तू हार गया तो सुमन को मेरे पास हमेशा के लिए छोड़ देना और अगर मैं हार गया तो सुमन तुम्हारी। जहां पर वो भोला जो होता है पहले तो अंशुमन को काफ़ी ज़्यादा मारता, लेकिन फिर अंशुमन के अंदर काफ़ी ज़्यादा जोश आ जाता है, जहाँ पर वो भोला को मार रहा होता है। फिर भोला को गुस्सा आ जाता है, जहाँ पर वो गोली चलाने लग जाता है, लेकिन अंशुमन नंदनी और सुमन को लेकर वहाँ से भाग जाता है, जहाँ पर गुंडे अब भी अंशुमन सुमन नंदनी का पीछा कर रहे होते हैं, लेकिन अंशुमन उनको बचा लेता है। अब जैसे ही भोला फिर से सुमन को पकड़े हुए होता है, वहां पर पुलिस आ जाती है, भोला की टांग पर गोली चला देती है और उन सब गुंडों को पुलिस अरेस्ट कर लेती है। लेकिन अब सबसे बड़ा ट्विस्ट देखने को मिलने वाला, जहां पर अंशुमन को हो जाता है एहसास कि उसे सुमन से अपने प्यार की यानी कि अपने दिल की बात कहनी चाहिए, वो करता है उससे प्यार की बात उसे बतानी चाहिए। आरती और नंदनी भी उसे काफ़ी ज़्यादा फोर्स कर रही होती हैं कि समय रहते आप सुमन को अपने दिल की बात बता दो, कहीं कुछ गलत ना हो जाए। तो देखना काफ़ी दिलचस्प होने वाला है कि क्या सच में अंशुमन सुमन को बता पाएगा अपने दिल की बात। वैसे आपको कौन सी जोड़ी सबसे ज़्यादा पसंद है? क्या आप सुमन और अंशुमन को एक देखना चाहते हैं या फिर सुमन की जोड़ी आपको नंदन के साथ ज़्यादा अच्छी लगती है? अपनी राय comment कीजिएगा। Thanks for watching.